करन जोहर की मच अवेटेट फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी का फान्स बेस सबरी से इंतजार कर रहे थे इस फिल्म को लेकर खुद करन भी बहुत एमोशनल है फिल्म की रिलीज रेट में कई बार चेंजस हो चुके हैं ऐसे में करन को इसकी रिलीजिंग को लेकर बहुत टेंशन थी बट अपनी बर्थडे पर उन्होंने एक बड़ा ऐलान कर दिया है 25 में को करन जोहर ने अपना 51st बर्थडे सेलेब्रेट किया और अपने फांस को एक बड़ा तोहफा दिया रॉकी और रानी की प्रेम कहानी का पोस्टर रिलीज करके येस, you heard it right पूरी अपडेट जाने से पहले चानल को फालो कर दीचे और वीडियो को एंड तक जरूर देखना करन ने इंस्टेग्राम कर अपनी अपकमिंग फिल्म के दोनों में लीड आक्टर्स और करेक्टर से इंटर्डेउस करवाया है सबसे पहले करन ने रॉकी को इंटर्डेउस करवाया जिसका कैप्शिन था रॉकी का कैरेक्टर बॉलवुड के अनरजी किंग रनवीर सिंग प्ले कर रहे है इसके बाद करन जोहर ने रानी से मुलाकात करवायी जिसका कैप्शिन था रानी का कैरेक्टर अक्रस आल्या भट प्ले कर रही है और ये दोनों ही स्टार्स काफी स्टनिंग लग रहे है रॉकी अन रानी की प्रेम कहानी के ये पोस्टर्स अक्चुली में फैंस को बहुत एक्साइट करने वाले हैं क्योंकि फिल्म को देखने की जाहा और भी स्यादा बढ़ जाएगी रॉकी अन रानी के अलावा करन जोहर ने इन दोनों की फैमिली से भी इंटर्ड्यूस करवाया जिसका कैप्शन काफी इंट्रेस्टिंग है फिल्म में आलया और अन्वीर के साथ धर्मेंदर जया बच्चन और शबाना आजमी जैसे स्टार्स भी है फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी 28 जुलाई 2023 को सिनेमाज में रिलीस होगी फिल्म की पोस्टर्स देखकर तो यही लग रहा है कि रॉकी और रानी की कहानी इनकी फैमिलीस को एकसेप्टेट नहीं है और फिर वो अपनी फैमिलीस को कन्विंस करेंगे अपने प्यार को एकसेप्ट करवाने के लिए यह काफी नॉर्मल प्लॉट है किसी भी लफ स्टोरी का लेकिन करन जोहर ने इसमें क्या नया तड़का लगाया है यह देखना इंड्रस्टिंग होगा करन जोहर ने साथ साल बार डिरेक्शन में वापसी की है इस फिल्म से उन्हें काफी उमीदे हैं अब देखना यह है कि फैंस को यह फिल्म कितनी पसंद आती है क्या आपने रॉक्य और रानी की प्रेम कहानी का यह पोस्टर देखा आपको यह फॉर्स लुक कैसे लगे क्या है अब बार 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 कि उत्पार गाना कॉवड किछ प्या बार बल्यूर्स पर्बल्यक प्रेम के क्या है